बच्चों, अब हमारा क्वेश्चन नंबर है seven, one over two m divided by m is equal to fifteen. तो बच्चों, इसको करने का मेथड ये है कि आपने क्या करना है, जब आपने सोल्यूशन निकालना है इसका, इसको सॉल्व करना है, तो आपने ये याद रखना है वन ओवर टू, ठीक है, डिवाइड है तो डिवाइड का साइन लगाएंगे और एम, बच्चों जब डिवाइड हो यहाँ पर तो एम के नीचे हमने फ्रैक्शन बनानी है तो वन नीचे राइट कर देंगे, इज इक्वल टू फिफ्टीन। आपने ये याद रखना है डिवाइड में जब हम अगले, अगली हमारा जो नंबर होता है या वेरिएबल जो भी होगा हमने उसको फ्रैक्शन बनाने के लिए वन नीचे राइट करना है। अब हम क्या करेंगे, one over two multiply by one ऊपर चला जाएगा, ठीक है, रेसिप्रोकल होता है आपको पता है, और एम नीचे आ जाएगा, ठीक है, नॉमिनेटर की जगह डिनोमिनेटर और डिनोमिनेटर की जगह नॉमिनेटर आ जाता है, न्यूमिनेटर आ जाता है, तो ये फिफ्टीन। अब ये देखिए वन वन जार वन हो जाएगा, ऊपर वाला ऊपर वाले से मल्टीप्लाई होगा और नीचे वाला नीचे वाले से मल्टीप्लाई होगा, क्योंकि ये आपस में कटते नहीं है, तो टू एम आ जाएगा, two m is equal to fifteen. अब हम क्या करेंगे बच्चों, अब हम क्या करेंगे, वन ओवर टू में से एम को सेपरेट कर लेंगे, वन ओवर टू, ठीक है, एम इस साइड पर आ जाएगा और ये जो फिफ्टीन है जब इस साइड पर आएगा तो ये इसके साथ आकर मल्टीप्लाई होगा फिफ्टीन के साथ, ठीक है, टू फिफ्टीन के साथ जो है मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो आपका जो आ जाएगा फिफ्टीन टू जार जो होता है थर्टी हो जाएगा। तो मैं यहाँ राइट कर रही हूँ इसको वन ओवर थर्टी, ठीक है, तो ये आपकी एम की value is equal to M, तो ये आपकी एम की वैल्यू आ जाएगी। मैंने इन दोनों को मल्टीप्लाई किया है, टू फिफ्टीन टू जार थर्टी हो गया और ये वन यहाँ पर राइट किया है तो ये एम की वैल्यू आ जाएगी। अब वो कहता है putting the value of x in equation one we get, तो इक्वेशन हमारे पास जो बच्चों है वो मैं यहाँ राइट कर रही हूँ one over two is equal to divided by m is equal to fifteen, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, ये वाली मैंने इक्वेशन राइट की वेरीफाई करने के लिए, मतलब इक्वेशन में हमने fifteen one over thirty put करना है, तो one over two divided by m की जगह पे वन ओवर थर्टी आ जाएगा इज इक्वल टू फिफ्टीन, इस तरह से, ठीक है। अब one over two as it as write करेंगे, इसको कर देंगे मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करेंगे तो जो आपके जो वैल्यूज की वो जो प्लेस है वो चेंज हो जाएगी, रेसिप्रोकल हो जाएगी, तो थर्टी ऊपर चला जाएगा और वन नीचे आ जाएगा, तो वन वन के साथ कट गया, one one jar one, one oh sorry two one jar two और टू फिफ्टीन जार थर्टी हो जाएगा, तो इज इक्वल टू, अब आप ये देखें इज इक्वल टू फिफ्टीन, ये वाला नीचे आ जाएगा, तो फिफ्टीन इज इक्वल टू फिफ्टीन, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ये आपकी वैल्यू ट्रू है, ठीक है, ये आपकी statement जो है वो ट्रू है क्योंकि बोथ साइड्स आर इक्वल। अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर जो है आपका ना, nine, x minus zero point three is equal to zero point four. तो हम करेंगे एक्स, अब देखें हम एक्स को देखें सेपरेट करने के लिए ये माइनस का है, इसको इस तरह से भी कर सकते हैं, 0.3 इधर प्लस का लगा लें, यानी बोथ साइड्स की 0.3, हम इसको ऐसे भी कर सकते हैं, इज इक्वल टू फिर 0.4 यहाँ पे भी प्लस का, यानी दोनों साइड पे प्लस का 0.3 लगा दें, 0.3, ठीक है। ये प्लस माइनस वाले कट गए तो x रह गया इज इक्वल टू, अब ये दोनों को प्लस कर देंगे तो 0.3 तो 0 तो 0 ही रहेगा, और 4 और 3 जो होगा वो 7 हो जाएगा, तो 0.7 x की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, putting the value of x in equation 1 we get, अब हम x की जगह पर क्या लगाएंगे 0.7, तो x ये मैंने वैल्यू लिख ली है पहले, 0.7 माइनस 0.3 इज इक्वल टू 0.4। अगर तो 0.4 आंसर आता है तो आपकी ये इक्वेशन ट्रू है। तो आप देखें 0.7 में से 0.3 आप निकाल देंगे तो 0.4 आपका बच जाएगा इज इक्वल टू 0.4। तो ये statement भी आपकी ट्रू है, यानी बोथ साइड्स आर इक्वल बच्चों, तो ये statement भी आपकी ट्रू है। तो हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 10, x divided by 2 is equal to 7। हम क्या करेंगे, अब इसको सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, अब x divided by 2 is equal to 7 है, तो हम क्या करेंगे, पहले तो इसको बना लेंगे x डिवाइडेड बाय, यानी फ्रैक्शन में बना लेंगे 2 इज इक्वल टू 7, इस तरह से। अब बोथ साइड्स मल्टीप्लाई बाय 2, हम दोनों साइड्स को मल्टीप्लाई कर देंगे 2 से, x over 2 multiply by 2 is equal to 7 multiply by 2। मैंने यही वाली, ठीक है, राइट किया, तो 2 2 के साथ कट, कट गया, x रह गया, और 7 टू जार 14, तो x की वैल्यू आ गई 14। अब वो कहता है putting the value of x in equation 1, ये इक्वेशन 1 में पहले ही राइट कर चुकी हूँ। अब x की जगह पर हम 14 राइट करेंगे divided by 2 is equal to 7, तो 2 को डिवाइड कर देंगे जब, ठीक है, 14 से, तो आपका ये देखिए बच्चों इस तरह से आपने डिवाइड करना, आप इस तरह से भी डिवाइड करके देख सकते हैं, टू सेवन जार फोर्टीन, तो ये आंसर आपका 7 आ गया, तो 7 इज इक्वल टू 7, तो ये statement भी आपकी ट्रू है। आप यहाँ राइट कर दे कि ये statement भी आपकी ट्रू है, ठीक है, इस तरह से। अब आपका है क्वेश्चन नंबर 12। बच्चों क्वेश्चन नंबर 12 में देखें 0.4 में m is equal to 0.8, तो अब क्या करेंगे सोल्यूशन में हम क्या करेंगे, बोथ साइड डिवाइडेड बाय 0.4, यानी हम ये 0.4 डिवाइडेड बाय ये m है इसके साथ डिवाइड कर देंगे 0.4 is equal to zero point eight, इधर भी डिवाइडेड बाय 0.4, यानी इस 0.4 को m से ख़त्म करने के लिए हमने दोनों साइड्स को डिवाइड कर देना है 0.4 से। ये इसके साथ कट गया, m रह गया। अब बच्चों ये देखें, अब ये 0.8 है और ये 0.2 वो है 4 है। अब हम क्या करेंगे, पहले तो हम इसकी ये फ्रैक्शंस ख़त्म कर, वो डेसिमल पॉइंट्स ख़त्म कर लेंगे। यहाँ 8 आ जाएगा। अब आपने ये याद रखना है, पहले मैं ऊपर वाला कर रही हूँ, आपको मैंने बताया था अगर ऊपर वाले में डेसिमल पॉइंट हो तो उसका 10 नीचे आता है, ठीक है ना, पॉइंट का 1 और पॉइंट के बाद एक डिजिट है तो 0। और अगर यहाँ मल्टीप्लाई का साइन लगा देंगे दोनों जगह पर, अब ये 4 नीचे है, ये 0.4 नीचे है, तो अब हम इसका 4 राइट कर लेंगे। यहाँ इसका जो डेसिमल पॉइंट है आप खत्म करने के लिए 1 और ये पॉइंट जो के बाद एक डिजिट है तो 0, ये इसका ऊपर चला जाएगा। ये आपने याद रखना है। अगर तो पॉइंट नीचे हो तो उसको ख़त्म करने के लिए ऊपर हम मल्टीप्लाई का करके तो उसका उसकी ये डेसिमल पॉइंट ख़त्म करेंगे, अगर ऊपर है तो नीचे। तो ये आप देखिए बच्चों, ये 10 इस 10 से ख़त्म हो गया। अब आपके पास 8 और 4 बचे हैं तो इसको भी हम आपस में कट कर सकते हैं। 4 वन ज़ार फोर और 4 टू ज़ार एट, तो m की जो वैल्यू है वो आ जाएगी 2, यानी m की जो वैल्यू है वो 2 आ जाएगी। अब हम क्या करेंगे, putting the value of x in equation 1। अब इक्वेशन 1 मैंने राइट कर ली है। अब 0.4 और m की जगह पे हम 2 लगाएंगे क्योंकि m की वैल्यू 2 आई है, इज इक्वल टू 0.8, ठीक है। अब हमने क्या करना है, देखना है या तो ये आंसर 0.8 आई, ठीक है, तो आप ये देखिए टू फोर ज़ार एट हो गया और टू जीरो ज़ार जीरो हो गया, तो 0.8 आ गया, तो इक्वल हो गया बच्चों। ये statement भी आपकी ट्रू है, तो all the statements are true which we have done. तो बच्चों इस तरह से आपने ये सारे क्वेश्चंस करने हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आगे शेयर करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।